वेलकम दोस्तों, आज की वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है सर दर्द को ठीक करने वाली सबसे अच्छी दवाएँ कौन कौन सी होती हैं, डॉक्टर कौन सी Medicine कब प्रिस्क्राइब करता है, उनकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम सबसे पहले बात करेंगे तो हेडेक, यानी हेडेक होता क्या है, तो हेडेक ऐसी कंडीशन जो कि हर किसी को कभी ना कभी हेडेक की प्रॉब्लम होती है। इसमें एज के अकॉर्डिंग भी हो सकती है, कुछ टेंशन की वजह से हो सकती है, या ऐसा कोई बीमारी है उसकी वजह से, या कोई अदर कंडीशन है, जैसे कि आप डॉक्टर के पास जाते हैं दिखाने के लिए तो उस समय कंडीशन के हिसाब से, जैसे कि क्लस्टर हेडेक की प्रॉब्लम या माइग्रेन की प्रॉब्लम या टेंशन हेडेक की प्रॉब्लम आपको हो सकती है, तो आपके सिर में काफ़ी ज़्यादा पेन रहेगा। अगर हम कुछ अदर की बात करें कि जैसे कि ये हेडेक में जो टाइप्स होते हैं कितने प्रकार के होते हैं और इनकी लोकेशन कितने प्रकार की होती है, तो सबसे पहले इसमें देखेंगे टीएमजे। टीएमजे इस टाइप की जो हेडेक होती है वो ज़्यादातर हमारे जो टेम्पोरल बोन यानी टेम्पैनिक यानी जो हमारे कान के आसपास पाई जाती है, वहाँ पे दोनों साइड में काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। साइनस टाइप की इस टाइप की जो हेडेक होती है उसमें ये देखा जाता है कि जो हमारे चिक के बोन होते हैं उसके आसपास काफ़ी ज़्यादा पेन हो सकती है, जैसे कि इस इमेज में आप देख रहे हैं। क्लस्टर टाइप, इस टाइप का जो हेडेक होता है वो हमारी आँखों के आसपास जो है वो काफ़ी ज़्यादा पेन रहता है। टेंशन, टेंशन जो कि आपने देखा होगा कि आपने कभी ना कभी ऐसा हुआ होगा कि जब आप टेंशन आपके लिए होंगे तो हो सकता है आपको पूरे सर में काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस हुआ हो। नेक के पास अगर बात करें, कभी-कभी ऐसी पेन होती है जो कि हमारे बैक हेड से लेकर टॉप नेक तक होती है। माइग्रेन, माइग्रेन आपने कभी ना कभी इससे आप गुजर चुके होंगे या कुछ लोगों को देखे होंगे कि वो माइग्रेन की शिकायत से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में, यानी इस प्रकार की disease जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर भी होती है। ये ज़्यादातर थ्रॉम्बिंग पेन रहता है, उसके साथ नोजिया रहता है, विजन चेंज हो जाता है इस कंडीशन में, और जो सेंसरी सेंसिटिविटी होती है उसमें भी चेंजेस आने लगते हैं। तो माइग्रेन जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर होता है और इस प्रकार की disease जो होती है वो हेडेक के जैसे ही होती है। अगर हम बात करें हेडेक में जो अगर मेनली इसके सिम्टम्स क्या क्या अपीयर होते हैं, तो इसके जो सिम्टम्स देखे गए हैं वो मेनली जो सिम्टम्स हो सकते हैं वो हो सकता है फीवर की वजह से हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है, हेडेक के जो कि अदर कंडीशन की वजह से हो सकती है। अगर किसी को सर्दी खांसी जुकाम रहती है तो उस कंडीशन पे, या किसी के जोड़ों में दर्द हो रहा हो तब उस कंडीशन पे हो सकती है, या सोर थायराइड यानी गले में अगर खराश हो रही है तो उस कंडीशन पे भी हेडेक की प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। अगर हम बात करें इसके ट्रीटमेंट की, यानी किस प्रकार की Medicine इसके ट्रीटमेंट में उपयोग की जाती है, तो इसमें जो पहली Medicine है वो है पैनाडोल। पैनाडोल जो कि पैरासीटामॉल इसमें साल्ट पाया जाता है, 500 सौ की टैबलेट होती है। ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है, जैसे कि हेडेक के पेन, यानी अगर अगर सर में किसी प्रकार का पेन हो रहा हो तो उसमें ये Medicine जो है वो डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके जो है कुछ, अगर आप इसको डायरेक्टली लेते हैं तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि चेंज इन ब्लड काउंट या लीवर डैमेज, क्योंकि ज़्यादातर पेन किलर जो होती है वो अगर आप ज़्यादा टाइम तक लेते हैं तो हो सकता है आपका लीवर जो है वो डैमेज हो जाए। अगर हम नेक्स्ट कुछ अदर ट्रीटमेंट की बात करें तो जैसे कि आ, दूसरे Medicine है एस्प्रिन। एस्प्रिन जो कि आप लोग काफ़ी इसको जानते हैं, भली बात जानते होंगे, हर मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से Medicine मिल जाएगी। ये भी यूज की जाती है हेडेक की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। अगर इसके हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके भी कई सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि हार्ट बर्न, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, अल्सर की प्रॉब्लम हो सकती है, या कभी-कभी क्या होता है ये Medicine लेने से किसी किसी को एलर्जी हो जाती है और इस Medicine को जो 19 साल से कम उम्र के लोग हैं उनको ये Medicine नहीं लेनी चाहिए। नेक्स्ट Medicine की बात करें तो वो है फेनोप्रोफेन। फेनोप्रोफेन जो कि काफ़ी इफेक्टिव होती है, ये भी आइबुप्रोफेन एनएसआईडी कैटेगरी की Medicine है। ये माइग्रेन हुआ या हेडेक हुआ तो उन दोनों में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मानी जाती है। नेलफॉन इसका ब्रांड नेम है। इस Medicine के अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इस Medicine को लेने के बाद अगर ये साइड इफ़ेक्ट नज़र आए, जैसे कि नोजिया हुआ, डायरिया हुआ, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हुआ या ड्राउनेस हुआ, ऐसी प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलती है। नेक्स्ट Medicine की बात करें तो वो है फ्लूबीप्रोफेन। फ्लूबीप्रोफेन जो कि एनएसआईडी कैटेगरी की Medicine है, ये भी जब टेंशन की वजह से माइग्रेन या हेडेक की प्रॉब्लम होती है तो उस कंडीशन पे डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है, क्योंकि ये R X prescription based medicine है। अगर इस Medicine के हम साइड इफेक्ट की बात करें तो स्टमक अपसेट हो सकता है, ड्राउनेस हो सकती है, डिजीनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, विजन लॉस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। अगर ऐसी प्रॉब्लम दिखे तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। नेक्स्ट मेडिकेशन की बात करें तो वह है आइबुप्रोफेन। आइबुप्रोफेन जो कि आप भली बात इस Medicine से परिचित होंगे, जिसमें आइबुप्रोफेन पाया जाता है। ये 200 सौ एम जी, चार सौ एम जी और कॉम्बिनेशन में भी आती है। ये Medicine भी उस कंडीशन पे काफ़ी इफेक्टिव होती है जब किसी को टेंशन की वजह से हेडेक होती है या फीवर की वजह से हेडेक होती है, तब उस कंडीशन पे ये Medicine डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है।
अगर इस Medicine के साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, नौसिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, स्किन पर रैशेज आ सकते हैं और लीवर भी डैमेज हो सकती है। नेक्स्ट मेडिकेशन की बात करें तो वह है कीटोप्रोफेन। कीटोप्रोफेन ये भी non steroidal anti inflammatory category की Medicine है। ये Medicine भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है माइग्रेन हुआ या हेडेक की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। अगर इस Medicine के हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग, नोजिया हुआ, वोमिटिंग हुआ या स्किन पर रैशेज हुआ या लीवर डैमेज की प्रॉब्लम हुई तो ये इसके कॉमनली साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट मेडिकेशन की बात करें तो वो है डोटामिटोन। डोटामिटोन जो होती है ये Medicine लेटिस जो कि इसका ब्रांड है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव Medicine मानी जाती है माइग्रेन और हेडेक की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। अगर इस मेडिकेशन की साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। इस Medicine लेने के बाद बर्न यानी हार्ट बर्न की प्रॉब्लम हो सकती है, डायरिया हो सकता है, नोजिया हो सकता है, तो ये कुछ कॉमनली जो है साइड इफेक्ट इसके देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट मेडिकेशन की बात करें तो वह है डाइक्लोफेनेक। डिक्लोफेनेक जो कि काफ़ी पॉपुलर है, आप लोग इससे भली बात परिचित होंगे। ये Medicine भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है माइग्रेन हुआ या हेडेक की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। अगर इस मेडिकेशन के साइड इफेक्ट की बात करें तो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट बर्न हो सकता है, डायरिया हो सकती है और नोजिया की प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट मेडिकेशन की बात करेंगे तो नेक्स्ट मेडिकेशन है मेटाजाइलोन। मेटाजाइलोन जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव Medicine मानी जाती है। उस वक्त ये Medicine दी जाती है जब किसी को टेंशन की वजह से माइग्रेन हुआ हो या हेडेक हुआ हो तो उस कंडीशन पे ये Medicine डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर इस Medicine के साइड इफेक्ट की बात करें तो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट बर्न हो सकता है, डायरिया हो सकता है, नोजिया हो सकता है, तो ये कुछ कॉमनली जो है इसके साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट Medicine की बात करें तो वो है वाइसोग्रेन। वाइसोग्रेन जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है कि इसमें अगर बात करें इसमें इंग्रेडिएंट की तो इसमें एर्गोटामाइन हुआ, कैफीन हुआ, पैरासीटामॉल हुआ, ये सारे साल्ट जो है इसमें पाए जाते हैं। ये काफ़ी इफेक्टिव Medicine मानी जाती है और ये कैंडला कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है। ये Medicine उस वक्त जब किसी को सीवियर माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है तब प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर इस Medicine के साइड इफेक्ट की बात करें तो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट बर्न हो सकता है, डायरिया हो सकता है, नोजिया हो सकता है, तो ये कुछ कॉमनली साइड इफेक्ट इसके दिखाई देते हैं। दोस्तों आई होप ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक भी कर लीजिए। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।